हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel North Indian food with Indu में। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मार्केट में मिलने वाले कुलचे, जिन्हें हम घर पर ही आसानी से बना सकते हैं बिना किसी झंझट के। ये बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनकर तैयार होते हैं। तो मार्केट से बार बार क्यों लाना, जब हम इसे घर में ही आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए इस मज़ेदार से कुलचे की रेसिपी को बनाना हम शुरू करते हैं। तो यहाँ कुलचे बनाने के लिए मैंने दो बड़ी कटोरी मैदा लिया हुआ है। मैदा को मैंने पहले ही छान लिया है। तो यहाँ हम इसमें डाल देंगे आधी कटोरी दही, आधा छोटा चम्मच चीनी, आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और साथ ही इसके डाल देंगे आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा। अब सभी चीज़ों को डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। यहाँ ऑयल डालने के बाद भी हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ अब हम मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैदे को हम मसल मसल के अच्छे से गूँथेंगे। तो यहाँ हमें पानी की और ज़रूरत है तो थोड़ा सा हम पानी और डाल लेंगे और इसका सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। मैदा गूँथते वक्त इसे अच्छे से मसल मसल के गूँथें, तभी जाकर सॉफ्ट कुलचे तैयार होंगे। यहाँ मैंने मैदे को अच्छे से गूँथ लिया है तो अब मैं ऊपर से डाल दे रही हूँ दो चम्मच रिफाइंड ऑयल और इस ऑयल को भी हम पूरे डो पे अच्छे से मसल के लगा देंगे। तो यहाँ हमारा डो तैयार है तो हम इसे ढक करके एक घंटे के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ हमारा ऑलमोस्ट एक घंटा हो चुका है और ये डो भी अच्छे से फूल चुका है। हम एक बार इसे फिर से मसल लेंगे। ये बहुत ही सॉफ्ट डो बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए फिर अब कुलचा बनाने की प्रोसेस को हम शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने पूरे डो को हाथों के बीच में ले लिया है और जिस तरह से हम मुट्ठी बांधते हैं उस तरह से हम मुट्ठी के बीच में रखकर इसे दबाते हुए हम इसके पेड़े तोड़ लेंगे। आप यहाँ ध्यान से देखिए कि किस तरह से मैं आटे को फोल्ड करते हुए मुट्ठी के बीच में इसे इसे दबाते हुए इसके पेड़े तोड़ ले रही हूँ। तो इसी तरह से हम बाकी के पेड़े भी बना लेंगे। तो यहाँ हमारे सभी पेड़े तैयार हैं। तो चलिए अब इसे हम बेल लेते हैं। तो यहाँ हम इसमें से एक पेड़ा ले लेंगे और बाकी के बचे हुए पेड़े को हम ढक कर रख देंगे जिससे कि वो ड्राई ना हो। तो अब मैं यहाँ इसे बेलन से बेल ले रही हूँ। तो यहाँ हम इसे बेलते समय बिल्कुल भी सूखा आटा नहीं लगाएंगे, ना ही कोई तेल लगाएंगे और इसे थोड़ी सी लंबी शेप में हम बेल लेंगे। तो यहाँ मैंने इसे बेल लिया है। तो अब इसकी एक साइड पर मैं इस अच्छे से पानी लगा दूँगी। तो यहाँ चारों तरफ हम अच्छे से पानी लगाएंगे। और यहाँ मैंने तवे को गर्म होने के लिए रख दिया था, तो अब मैं इस पर डाल दूँगी।
और फ्लेम को यहाँ पे हमें मीडियम पर ही रखना है। तो अब मैं यहाँ इसके ऊपर से थोड़ा सा पानी डाल दे रही हूँ चम्मच से और इसे अच्छे से पूरे कुलचे पे फैला देंगे। और अब यहाँ मैं ऊपर की तरफ डाल दे रही हूँ थोड़े से कलौंजी के बीज और साथ ही मैं ज़रा सी डाल दूँगी बारीक कटी हरी धनिया। इन दोनों चीज़ को डाल के हम हाथ से हल्का हल्का प्रेस कर देंगे जिससे कि ये अच्छे से इस पर चिपक जाए। तो अब हम यहाँ तवे को उल्टा करके सेक लेंगे मीडियम फ्लेम पर। तो यहाँ पे मैं तवे को थोड़ी थोड़ी देर पे चारों तरफ से घुमाते हुए अच्छे से सेक ले रही हूँ। आप यहाँ बिल्कुल ही तवे को पूरी तरह से गैस पर ना रखें, इसे थोड़ा थोड़ा उठाते रहें। तो यहाँ हमारा कुलचा दूसरी साइड से भी अच्छे से पक चुका है और बहुत ही अच्छा कलर आया है। तो अब मैं यहाँ ऊपर से लगा दे रही हूँ मक्खन, आप चाहें तो घी भी लगा सकते हैं। तो यहाँ हमारा कुलचा दोनों तरफ से सिक चुका है। तो अब मैं इसे पलटे से निकाल लूँगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। तो यहाँ मैं इसे निकाल ले रही हूँ प्लेट पर। सो फ्रेंड्स, यहाँ आप देख सकते हैं कि ये दोनों तरफ से अच्छे से पक चुका है, बहुत ही अच्छा कलर आया है दोनों साइड से। तो इसी तरह से हम बाकी के कुलचे भी बनाकर तैयार कर लेंगे। कुलचे को बेलते समय आप बाकी के पेड़े को हमेशा ढककर ही रखें। तो अगर आप खुले में रखेंगे तो वो बहुत ही जल्दी ड्राई हो जाएंगे और हमारे कुलचे भी बिल्कुल ही ड्राई ड्राई बनेंगे। तो यहाँ मैंने दूसरा कुलचा भी बेल लिया है और इसकी दूसरी तरफ पानी लगा दिया है। तो अब यहाँ इसे भी मैं सेक लूँगी और इसके ऊपर साइड पे भी मैं ज़रा सा चम्मच से पानी डाल दे रही हूँ और अब इसे फैला दूँगी पूरे कुलचे पे। और यहाँ आप डाल दे रही हूँ थोड़े से कलौंजी के बीज, थोड़ी सी ज़रा सी बारीक कटी हुई हरी धनिया और यहाँ इसे हल्का हल्का प्रेस कर दूँगी। और अब यहाँ तवे को पलटकर हम इसे चारों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। थोड़ी थोड़ी देर पे हम तवे को घुमाते हुए इसे अच्छे से सेक लेंगे। तो यहाँ हमारा कुलचा अच्छे से सिक चुका है। तो अब मैं इस पे लगा दे रही हूँ थोड़ा सा बटर। तो यहाँ हमारे सभी कुलचे बनकर तैयार हैं। तो है ना ये बिल्कुल ही आसान सी रेसिपी, आप इसे घर पर कभी भी बना सकते हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनकर तैयार होते हैं। आप देख सकते हैं कि इनका कलर बहुत ही अच्छा आया है। ये दोनों साइड से अच्छे से पके हैं। मैं यहाँ इसे आपको मोड़ के दिखाती हूँ ये कितने सॉफ्ट बने हुए हैं और यहाँ तोड़ने पे भी ये बहुत ही सॉफ्ट हैं और इसके अंदर भी बहुत ही बढ़िया सी जाली बनी हुई है। तो आप भी इस मज़ेदार और टेस्टी से कुलचे को घर पर ही आसानी से बना सकते हैं, वो भी बिना किसी झंझट के। तो आप भी इसे एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें कि कैसी लगी आपको मेरी आज की ये रेसिपी। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। सो thanks for watching. मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।